Onlinezafar channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस नई वीडियो में हम जानेंगे कि NSDL से pan card download कैसे करें। होता यह है कि अक्सर लोगों का खो जाता है, चोरी हो जाता है, इस तरह से pan card गुम हो जाता है। तो अब उनके साथ परेशानी होती है कि वो download kaise kare. उसके लिए पूरी प्रक्रिया हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। शुरू से आखिरी तक आप देखें, सारी जानकारी आपको मिल जाएगा, अपने आप आप download कर सकते हैं। अगर मेरे चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पसंद आए वीडियो तो लाइक भी करें और इस चीज़ों की जिनको ज़रूरत हो उनको शेयर भी करें। और अगर आपकी कोई भी जानकारी अधूरी है या जानना चाहते हैं तो उसके लिए आप कमेंट भी करें। pan card download करने के लिए कुछ जानकारी है जो आपके पास अवेलेबल होना चाहिए। सबसे पहले जानकारी ये कि pan card ज़्यादातर NSDL से बनाए जाते हैं और दूसरा UTI से बनाए जाते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए कि आपका pan card किस कंपनी से बनाया गया है। तो उसके अकॉर्डिंग आप गूगल पे जाएं, टाइप करें। अगर NSDL से बना हुआ है तो वहाँ पे आप डायल करें NSDL pan download. अगर UTI से बना हुआ है तो आप वहाँ पे टाइप करें UTI pan download. ये जब टाइप आप करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। तो सबसे ऊपर download e pan card NSDL show हो रहा है, इस पे आपको टाइप करना है। वैसे इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, आप वहां पे जाके टाइप करेंगे तो डायरेक्ट इस साइट पे पहुंच जाएंगे। उसके बाद उसको टाइप करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने में आ जाएगा। यहाँ दो चीज़ आपको दिख रहा है, एक एक्नॉलेजमेंट नंबर से और दूसरा पैन नंबर से। किस तरह से आप download करना चाहते हैं। अगर आपके पास एक्नॉलेजमेंट नंबर है तो मुझसे भी download कर सकते हैं। मैं यहाँ पे pan card को सेलेक्ट कर लिया है और उसके बाद नीचे ऑप्शन देखिए लिखा आ रहा है पैन। आपका जो पैन नंबर है वो यहाँ पे डाल देंगे।
उसके नीचे अपना आप आधार कार्ड नंबर डाल देंगे और उसके नीचे देखेंगे मंथ ऑफ बर्थ डेट दिख रहा है, मतलब आपका जो बर्थ डेट का मंथ है वो यहाँ पे टाइप करना है, सेलेक्ट कर लेना है। उसके बगल में यहाँ पे आपको साल सेलेक्ट करना है, जिस बर्थ डेट का जो ईयर है वो सेलेक्ट करेंगे। वो सेलेक्ट करने के बाद इसको स्क्रॉल करेंगे ऊपर की तरफ।
यहाँ पे आपको शो हो रहा है GSTN, ये ऑप्शनल है। उसके नीचे चले आएंगे, ये चेक्स बॉक्स है, यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। उसके नीचे आ जाएंगे, यहाँ देख रहे हैं आप कैप्चा है, कैप्चा को यहाँ पे फिल करेंगे। फिल करने के बाद इसको सबमिट करेंगे। सबमिट करते ही ये आपको नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा और इस तरह का इंटरफेस आपके सामने में आएगा। यहाँ सबसे ऊपर आपका pan card number शो होगा, उसके नीचे मोबाइल नंबर शो होगा, उसके नीचे जीमेल आईडी भी शो हो जाएगा, उसके नीचे आपका पोस्टल कोड भी शो हो जाएगा। उसके नीचे मेन चीज़ है, यहाँ पे लिख रहा है select below option to receive OTP, मतलब यहाँ पे एक ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए जिस पे OTP जाएगा और वो OTP आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो सबसे ऊपर है ईमेल आईडी, 2 नंबर पे है मोबाइल नंबर और 3 नंबर पे है बोथ, मतलब दोनों पे।
तो आपको बहुत सेलेक्ट कर लेना है। उसको सेलेक्ट करने के बाद नीचे चेक बॉक्स को भी आपको सेलेक्ट करना है। उसको सेलेक्ट करने के बाद नीचे जनरेट OTP पे टैप करेंगे। इसको टैप करते हुए ही आपके सामने फिर इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे शो हो रहा है कि पैन डाउनलोड करने के लिए आपको 8 रुपये 26 पैसे पे करना पड़ेगा इंक्लूडिंग GST के। और नीचे ट्रांजैक्शन ID है, उसके नीचे आप पे कंफर्म को टैप करेंगे। इसको टैप करते हुए ये आपके पेमेंट गेटवे पे लेके चला जाएगा। यहाँ पे आपको पेमेंट गेटवे सेलेक्ट करना है, जैसे credit card, debit card, net banking, UPI, wallet, QR। आप जिसमें कंफर्ट है, जिससे आप पे करना चाहते हैं, उसको यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसको सेलेक्ट करने के बाद ये अगर बाय the way आप QR select करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने में। आप QR को स्कैन करेंगे और पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने के बाद फिर ये आपको नेक्स्ट पेज पे रीडायरेक्ट कर देगा और इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ये आपका ई पेन डाउनलोड होने के लिए रेडी है और नीचे आपका रिसिप्ट भी जनरेट होके आ जाएगा। इसको भी आप प्रिंट कर सकते हैं। उसके बाद आप डाउनलोड पे टैप करके डाउनलोड करेंगे। ये फाइल PDF में डाउनलोड होगा। फाइल को आपको ओपन करने के लिए पासवर्ड डालने की ज़रूरत होगी, तो इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका जो बर्थ डेट होता है वो पासवर्ड होता है, जैसे जो भी महीना और डेट और साल सारे को इकट्ठे आप डाल देंगे उस पासवर्ड में, आपका ये इस तरह का इंटरफेस खुल के आ जाएगा और आप इसको क्रॉप करके कार्ड बना सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, किसी तरह भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये रहा प्रक्रिया डाउनलोड करने का pan card का NSDL से। अगर UTI से करना है तो उसके वेबसाइट में जाना है, लगभग सेम प्रोसेस उसका भी होगा। आप वहां से जाके UTI का भी डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो और चैनल पे पहली दफ़ा आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और इस तरह की वीडियो जिसको ज़रूरत है उनको शेयर भी करें। और अभी भी कुछ बाकी रह गया, नहीं समझ में आया तो कमेंट करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में नई जानकारी के लिए। Thank you so much.